नमस्कार, सलाम न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। हमारे साथ बातचीत के लिए बने हुए हैं वरिष्ठ लेखक और विज्ञान कथाकार देवेंद्र मेवाड़ी जी। देवेंद्र जी 50 वर्षों से विज्ञान लेखन कर रहे हैं। देवेंद्र जी, आ, हमने पिछले एपिसोड में जो आपसे बात छोड़ी कि हिंदी समाज लगातार अंधश्रद्धा, अंधविश्वास इस सब में फंसता जा रहा है, आपने समझाया भी कि विज्ञान का सच लोगों तक पहुंचाना है। अब वो सच कैसे पहुंचेगा? हम तकनीक के स्तर पर तो नई चीज़ें अपना रहे हैं हिंदी का समाज, लेकिन वैज्ञानिक दृष्टिकोण जो टेम्परामेंट है हमारा, वो इसमें नहीं हो पा रहा है। उसके लिए आप कहाँ कहाँ कमियाँ देखते हैं? क्या हमारी स्कूलिंग में, हमारी पढ़ाई में कोई दोष है? क्या हिंदी में अच्छी वैज्ञानिक सामग्री और शोध जर्नल हमें पढ़ने को नहीं मिल रहे? और किस स्तर पर इस सबको देख रहे हैं?
मुझे लगता है कि सबसे पहली ज़रूरत, आपने ठीक कहा कि उसमें एक तो स्कूल के स्तर से ही विज्ञान को समझना। विज्ञान तब समझा जाएगा जबकि जिज्ञासा मन में पैदा होगी, और बच्चे से बड़ा वैज्ञानिक दुनिया में कोई नहीं होता है। बच्चे सबसे बड़े वैज्ञानिक होते हैं अगर उन्हें ये रास्ता मिल जाए, अगर उनके सवालों के जवाब मिल जाए। वो कई बार बड़े उल्टे सीधे सवाल करते हैं। मैं स्वयं अपने व्हाट्सएप पे जवाब भेजता हूँ, दूर दराज में बच्चों के पास स्टोरी टेलिंग के लिए जाता हूँ, उन्हें विज्ञान की कहानियाँ सुनाता हूँ, तो कई राज्यों से दूर से बच्चों के फ़ोन आते हैं या उनके शिक्षक मुझे सवाल भेजते हैं। तो जैसे एक बच्चे ने हाल ही में पूछा कि गायों का रंग सिर्फ काला, सफ़ेद या भूरा ही क्यों होता है, वो हरी या नीली क्यों नहीं होती? तो इसमें एक तो यह है कि डांट के भगा दो बच्चे को, दूसरा यह है कि ये सोचने के लिए हमें मौका देता है कि ऐसा क्यों हो रहा है, हम उसको सारी चीज़ समझाएं। एक बच्चे ने सवाल पूछा, जैसे मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये छोटी सी चीज़ें हैं देखने में, लेकिन बहुत बड़े सवाल हैं। एक बच्चा देख रहा है, वो कहता है हमारे घर में हमारे डॉगी की पपीज पैदा हुई, छोटे से बच्चे, उनकी आंखें बंद थी, अभी वो थोड़ा बड़े हो गए हैं और वो इधर उधर देख के चल रहे हैं, उनकी आंख में लेंस कौन फिट कर गया? ये उसका सवाल है। तो हम अगर इस बात को उन्हें समझाएंगे तो पता लगेगा। अब अगर हम शुरू से ही ये बात करें कि भूत से डराना शुरू कर दिया, बच्चा उधर न जाए, अंधेरे से डरे सब जगह, वो जो भीतर डर हो जाएगा।
वो डर जीवन भर उसको परेशान करेगा, वो उसके अवचेतन में बैठ जाएगा कि भूत होता है कहीं करके, क्योंकि मेरे माता पिता कह रहे हैं, मेरे साथी कह रहे हैं, मेरे आसपास के लोग कह रहे हैं। हमें उससे दूर रखना चाहिए बच्चे को, उसको बताना चाहिए कि ये झूठ है, ये गलत है। मैं कई जगह जाता हूँ, आपको उदाहरण देके बताऊँ, मैं उनको दुनिया की सबसे छोटी कहानी सुनाता हूँ।
जी।
ट्रेन के डिब्बे में दो यात्री सफ़र कर रहे थे, रात का समय था, अंधेरा था और ट्रेन चली जा रही थी, खटखटा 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 खटखटा, बारिश हो रही थी और उसमें वो दोनों डिब्बे में अकेले बैठे हुए थे। एक ने दूसरे से पूछा, क्या तुम भूतों पर विश्वास करते हो? उसने कहा नहीं तो, और गायब हो गया। अब बच्चे सबके सब सोचने लगते हैं। तो मैं बच्चों से पूछता हूँ क्या ऐसा हो सकता है, क्या ऐसा हो सकता है? तो लोग कहते हैं कि वो तो भूत रहे होंगे, कुछ बच्चे ये कहते हैं। लखनऊ में था मैं, गांव से आया हुआ बच्चा, जूता भी नहीं था पैर में, बिल्कुल सीधा साधा सा बच्चा। वो कहने लगा ऐसा हो ही नहीं सकता। मैंने कहा क्यों नहीं हो सकता दोस्त बताओ। तो कहने लगा क्या उसके पास कोई रिमोट था? मैंने कहा नहीं, रिमोट तो नहीं था। क्या कोई शीशी थी, दवाई पी थी उसने? नहीं पी थी। क्या उसने कोई कपड़े अलग पहने उस समय? नहीं पहने, तो फिर हो ही नहीं सकता। मैंने कहा यहाँ विज्ञान जन्म लेता है कि बिना कारण के, बिना कोई चमत्कार नहीं होता कुछ भी, कोई चीज़ चमत्कार से नहीं हो सकती है, उसके पीछे कोई कारण होता है और वो बच्चा उस कारण को खोज रहा है। ये चीज़ आम आदमी के सबके दिमाग में रहती है, लेकिन जब हम बात उनको समझा सकें, हम उसके उनके पास तक ये बात ले जा सकें, तो इसके लिए पहली भूमिका मैं media की लेता हूँ कि media जो है वो कितना कुछ हमारे घरों में विज्ञान भेज रहा है।
जी, मैं यहीं आ रहा था आपके पास।
समा समाचार पत्रों में
मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि मेवाड़ी जी ने पत्रकारिता में भी पीजी डिप्लोमा किया है, तो इसलिए मैं media की भूमिका पर आपसे एक विशेष टिप्पणी चाह रहा था कि जिस तरह से आप media आजकल देख रहे हैं कि media गाय गोबर इस सब में उलझी हुई है कि गाय ऑक्सीजन लेती है, ऑक्सीजन ही छोड़ती है, गोबर से विकिरण और रेडिएशन, परमाणु बम, इस सब से बचा जा सकता है, ये वो।
जी जी मैंने किया है। जी।
और इससे पहले आपने देखा कुछ साल पहले तो बहुत ज़्यादा भूत प्रेत और ये सब कुछ था। तो media की भूमिका विज्ञान की जागरूकता के लिए आप किस तरह देख रहे हैं?
media की भूमिका में सबसे बड़ी ज़रूरत यह है कि खुद media को ये जिम्मेदारी, ये उत्तरदायित्व तो अनुभव करना चाहिए कि ये ये हमारा उत्तरदायित्व है कि हम समाज को सच बताएं। लेकिन अगर विज्ञान का सच नहीं बता रहे हैं, सच क्या है वो नहीं बताया जा रहा है। आप लगाइए कि एक कैंसर का पेशेंट है, इस देश में लाखों लोग कैंसर से पीड़ित हो रहे हैं, तरह तरह के कैंसर उनको हो रहे हैं, और हम media के माध्यम से अगर उनको ये बता रहे हैं कि गाय पर अगर हम धीरे धीरे हाथ फेरें और उसको गोमूत्र पिलाएँ तो कैंसर ठीक हो जाएगा। इससे बड़ा झूठ क्या हो सकता है? और कहने वाले खुद अस्पताल में अपना इलाज करा रहे हैं। दिग्भ्रमित करना मतलब जो है आम लोगों को कितना बड़ा अपराध है, लेकिन इस अपराध की कोई सजा हमारे देश में नहीं है। हम परमाणु बम की बात सुन रहे हैं और परमाणु बम के लिए कहा जा रहा है और वो media कह रहा है, गाँव के लोग क्या सोचेंगे लगाइए कि उस समय घर के भीतर चले जाएँ, किस घर के, उनको नहीं पता है कि एक परमाणु बम जो कि बिल्कुल प्रारंभिक तरह के परमाणु बम थे जो हिरोशिमा नागासाकी में डाले गए थे, उसी में लाखों लोग खत्म हो गए थे।
हिरोशिमा नागासाकी जी।
आज का जो परमाणु बम होगा वो कितने बड़े एरिया में, कितने किलोमीटरों के हिसाब से सब कुछ खत्म कर देगा। आदमी मुँह के सामने भाप बनकर उड़ जाएँगे, तमाम लोग राख हो जाएँगे और उसके बाद भी बाहर जो बचे होंगे उनकी आने वाली बीसियों पीढ़ियाँ जो है विकलांग पैदा होंगी। ये ये पता नहीं है लोगों को, सारे मकान खत्म हो जाएँगे, पूरे पहाड़ टूट के इधर और उधर बिखर जाएँगे, पेड़ पौधे खत्म हो जाएँगे, फसलें जल जाएँगी, ये नहीं पता है। घर के अंदर चले जाइए बता रहे हैं, या गोबर का लेप लगा लीजिए, गोबर का लेप किस चीज़ पर लगा लीजिए, कैसे शरीर पर लगा करके परमाणु बम के क्या रेडिएशन खत्म हो जाएगा।
जी।
तो ये जो रॉन्ग इन्फॉर्मेशन है, ये गलत जानकारी है, ये देके हम अपराध कर रहे हैं, इस अपराध की भी कोई सजा नहीं है। हम, हमारे यहाँ करोड़ों लोग ये सुन रहे हैं। तो media की बहुत बड़ी भूमिका है कि वो जिम्मेदारी से काम करें। भावी पीढ़ियाँ उन्हें कभी माफ़ नहीं करेंगी। इतिहास में दर्ज होगा, ये लिखा जाएगा कि कभी media इस तरह की बात भी करता था करके।
नहीं, अब media हम अगर अब इस बात को खत्म, media की बात को छोड़ें, अब हम आते हैं कि जो आ, हमारे संविधान में भी लिखा है, जो Scientific temper की बात हुई है कि हमें वो जगाना है, जी, बुनियादी उसमें शामिल है काम में, तो उस उससे हमारी सरकार, राजनीति, उसे क्या करना था, क्या कर रही है वो और क्या हो सकता है इस विज्ञान को लेकर।
जी हाँ, हमारा मौलिक कर्तव्यों में शामिल है वो। सरकार को इस बात पर जोर देना चाहिए, जहाँ तक मैं समझता हूँ, ये बात हम ये भूल जाएँ कि पहले किसकी सत्ता थी, अब किसकी है, क्या है, इसको भूल जाएँ हम। एक बात 1946 में DISCOVERY OF INDIA में उस समय जो प्रधानमंत्री थे Jawaharlal Nehru, उन्होंने उसमें लिखा था कि समाज के आगे बढ़ने के लिए ये अनिवार्य है, ये ज़रूरी है कि हमारा सोच वैज्ञानिक हो, हम एक वैज्ञानिक सोच के साथ ही समाज को आगे बढ़ा सकते हैं। और इसको मूर्त रूप देने के लिए उसके बाद इस देश में आज जो डेढ़ दो सौ राष्ट्रीय स्तर के, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के संस्थान काम कर रहे हैं, प्रयोगशालाएँ काम कर रही हैं, ये सब उसी की उपज थी। इसके बाद जितने बाँध बने, जितनी नदी घाटी परियोजनाएँ सुनी खुली, ये सब की सब उसी में उस वैज्ञानिक सोच के तहत आया। इसके साथ ही कुछ संस्थाएँ भी बनाई गई।
इनमें कुछ संस्थाएँ विज्ञान के लोकप्रियकरण प्रसार के लिए बनाई गई, वो अपना काम कर रहे हैं। वो विभिन्न तरीकों से मतलब जो है जैसे वर्कशॉप्स करते हैं या वो फिल्में बनाते हैं, वो टेलीविज़न प्रोग्राम बनाते हैं, वो रेडियो सीरियल बनाते हैं, वो जाके जगह जगह व्याख्यान देते हैं। उनकी कितनी बड़ी भूमिका है, आ, कितनी सफलता से वो कर रहे हैं, इसको ज़रूर हमें देखना चाहिए। लेकिन वो संस्थाएँ वर्षों से लगी हुई उसमें काम कर रही हैं। हमारी नई सत्ता को ये करना चाहिए कि किसी भी तरह हम विज्ञान के सच को समाज तक पहुंचाएँ, उन प्रयासों में कमी कहीं से भी नहीं आनी चाहिए। विज्ञान के माने अगर कोई ये समझता है वर्तमान सत्ता केवल अतीत के बारे में कह रही है तो वो तो बात गलत हो जाएगी, क्योंकि वर्तमान में जो विज्ञान है, विज्ञान तो सदा आगे बढ़ता रहता है, विज्ञान तो एक लगातार एक नदी की तरह से प्रवाहमान है। वो प्रवाह जो है हमें उस प्रवाह के साथ चलना है, सच सदा नया आता रहेगा। तो इसलिए जो है सरकारी स्तर पर ऐसी योजनाओं को प्रमुखता से लागू किया जाना चाहिए कि लोगों तक विज्ञान का सच पहुंचे। इसको बहुत मुकम्मल तरीके से लागू करना चाहिए, ये मैं ये मैं समझता हूँ।
मैं बात को फिर यहाँ समापन की तरफ ले जाऊँ तो मैं चाहूँगा कि आपने, क्योंकि किस्सा गोई के अंदाज में बच्चों को और उनको बहुत समझाते हैं आप, तो हमारे हिंदी दर्शक खासतौर से बच्चे और नौजवान, उनके लिए आप क्या ज़रूरी बात कहना चाहेंगे विज्ञान के संदर्भ में?
मैं ये कहना चाहूँगा कि दोस्तों, आप विज्ञान के सच को जानने की कोशिश कीजिए, सदा स्वप्न देखिए, अपनी जिज्ञासाओं के जुगनुओं के पीछे भागिए और उनके सच को देखिए कि उनका प्रकाश जो उनसे आ रहा है वो सच का प्रकाश क्या है, तभी जाकर आप अपनी दुनिया को समझ पाएंगे। अन्यथा तो सिर्फ गोबर और गोमूत्र में हम रह जाएंगे। ये ज़रूरी है कि हम हर चीज़ का सच जानें, हम इतना छोटा सा सच भी जानें। इन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए हमें कि अगर जलवायु परिवर्तन हो रहा है तो उसका कारण हम लोगों ने किस तरह से करोड़ों अरबों पेड़ों को काट के ख़त्म कर दिया है, हरियाली ख़त्म कर दी है और जलवायु में कितना परिवर्तन आ रहा है, और हम पूछ रहे हैं कि ये क्यों हो रहा है। अरे हम ही हैं ना दोषी उसके। तो फिर उसके बाद इतना ही परिवर्तन केवल नहीं है, ग्लेशियर पिघल रहे हैं, ये सब बड़ी बातें हैं। परिवर्तन ये भी है कि इस परिवर्तन के कारण फूल देर में खिल रहे हैं, लेकिन तितलियों ने जिन्होंने पहले अपने अंडे दिए थे, जिनसे प्यूपा बने, उनमें से जो ही बसंत आ रहा है वो धीरे धीरे तापमान के बढ़ने के साथ नई तितलियां आ रही हैं, फूल खिले ही नहीं हैं। फूल तो दो महीने बाद खिलेंगे, वो तितलियां खत्म हो जाएंगी। तो ऐसे अगर तितलियां खत्म हो गई तो कल नए बीज नहीं बनेंगे, फूल नहीं खिलेंगे, उसके बाद नए बीज नहीं बनेंगे, फसलों में हमारी पैदावार घट जाएगी। प्रकृति का हर चीज़ एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, हमें ये चीज़ें भी देखनी चाहिए। इसके लिए एक बहुत बड़ा कारण जो मैंने media का पहले कहा था, उतना ही महत्वपूर्ण यह है कि हम बच्चों को प्रकृति से ज़रूर जोड़ें। ये अनिवार्य पाठ होना चाहिए, ये ज़रूरी होना चाहिए कि प्राथमिक पाठशालाओं से लेकर के कि बच्चों को सप्ताह में एक बार प्रकृति में ले जाना ज़रूरी है, ताकि वो महसूस कर सकें कि ये फूल क्यों खिलते हैं, तितली क्या है, ये बादल क्यों बनते हैं, कोहरा कहाँ से आ रहा है, तारे क्यों चमकते हैं, नदियाँ क्यों बह रही हैं, वो मैली क्यों हो रही हैं, ये सब ये सब कुछ, चिड़ियाँ इतनी रंग बिरंगी क्यों होती हैं, चिड़िया जो बोल रही हैं वो क्या बोल रही हैं, ये सब बच्चे को समझना चाहिए कि ये पेड़ पौधे क्या हैं, जीव जंतु क्या हैं, ये आकाश क्या है, धरती क्या है, ये सागर क्या है। इसके लिए ज़रूरी है कि बच्चों को प्रकृति से जोड़ा जाए और वहीं से उनकी नींव सच को जानने की मजबूत होगी और धीरे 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 वो आगे आएंगे तो एक वैज्ञानिक सोच के साथ आएंगे। उनके अंदर वो जिज्ञासा काफ़ी जवाब ढूंढ चुकी होगी और उनके मन में विज्ञान का सच बहुत होगा।
तो आज फिलहाल इतना ही। और विज्ञान का सच जानना है तो दोस्तों सवाल पूछने पड़ेंगे, सवाल करना होगा।
जी बिल्कुल।
प्रकृति के पास जाना है तो प्रकृति को लेकर भी सवाल आपके मन में होंगे, तभी आप कुछ नया जान पाएंगे। सरकार आपको आ, सवाल आपको सरकार से भी पूछना होगा, media से भी पूछना होगा, अपने अध्यापक से भी, माता पिता से भी और अपने आप से भी, तभी शायद हम कुछ नया ढूंढ पाएंगे, नया कर पाएंगे। तो फिलहाल विज्ञान की बातों में इतना ही। धन्यवाद।